नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आपके लिए सेंट्रल रेलवे मुंबई की एक नई स्टाफ नर्स वैकेंसी लेके आ गया हूं। और इस वैकेंसी की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। जीएनएम और बीएससी नर्सिंग के हुए फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो भर्ती की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है। सभी नर्सिंग और पैरामेडिकल फ्रेंड्स का वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास मेरा बेल आइकन दबाकर ऑल का नोटिफिकेशन उस पर क्लिक कर दे ताकि नर्सिंग ट्रेंड के आपको वीडियो को भी मिस नहीं करोगे। गाइज, इस भर्ती के नोटिफिकेशन को मैंने ओपन कर लिया है। व्हाट्सअप वीडियो कॉल के इंटरव्यू के द्वारा आपका सिलेक्शन होने वाला है और आपकी जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो ग्रुप सी में होने वाली है। फुल टाइम आपका अपॉइंटमेंट होने वाला है। इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक आपकी सेवाएं ली जाएगी। उसके बाद में अगर आपकी रिक्वायरमेंट हुई तो आपको एक्सटेंशन भी यहाँ पे दे दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं फॉर्म के बारे में। तो गाइज, आपको फॉर्म है वो ऑनलाइन ही फिलअप करना है। एक डिजाइनेटेड ईमेल आईडी दी गई है, उसकी आगे बात करेंगे। फॉर्म कहाँ से मिलेगा, लिंक कहाँ से मिलेगा, उसके भी आगे बात करने वाले हैं। तो फॉर्म को सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो 20 जुलाई 2020 रहने वाली है और आपका व्हाट्सअप वीडियो कॉल के द्वारा जो इंटरव्यू है वो 27 जुलाई 2020 को होने वाला है। सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक इंटरव्यू होने वाला है। इस दिन अगर पूरे इंटरव्यू नहीं हुए तो नेक्स्ट दिन भी आपका यानी 28 जुलाई को भी इंटरव्यू हो सकता है। पोस्ट यहाँ पे स्टाफ नर्स की है ही है। उसके बाद में यहाँ पे आपके सामने व्हाट्सअप मोबाइल नंबर भी दे दिया गया है और साफ लिख दिया गया है कि इन नंबर पे आपको कॉल नहीं करना है, ये सिर्फ व्हाट्सअप के लिए है। आपके व्हाट्सअप वीडियो कॉल का जो इंटरव्यू होगा उसके लिए ये होने वाला है। अब आपकी जो घेरे में ये ईमेल आईडी दिखाई दे रही है, इस ईमेल आईडी पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म है वो फुल्ली फिलअप करके सेंड करना है। फुल्ली फॉर्म को फिलअप करना है, उसके बाद स्कैन करके सेंड करना है। ये ईमेल आईडी आपको नोट कर लेनी है और 20 जुलाई 2020 तक आपको सेंड कर देना है। उसके बाद में ये नंबर है और 27 जुलाई और 28 जुलाई को आपका यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। अब आगे बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ की। तो यहाँ पे लिख दिया गया है कि 20 जुलाई 2020 के बाद में किसी भी कंडीशन में फॉर्म है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अगर आप मेल के द्वारा भेजते हैं तो वो फॉर्म आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आ जाती है कि पोस्ट कितनी है और क्वालिफिकेशन के बारे में। तो पोस्ट है स्टाफ नर्स की, 32 पोस्ट है। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। 20 से 40 साल के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। जिन लोगों ने साढ़े तीन साल तीन साल की जीएनएम की है और बीएससी नर्सिंग की है, किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन है, फ्रेशर कैंडिडेट्स है, अगर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर भी आ गए हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चौवालीस हज़ार नौ सौ प्लस जो अलाउंसेस है वो आपको मिलने वाले हैं, तो अच्छा पेमेंट आपको यहाँ पे मिलने वाला है।
अब बात कर लेते हैं कि आपकी जो सेवाएं हैं वो क्वारंटीन आइसोलेटर सेंटर में भी यूज की जा सकती है, यानी मुंबई में कोविड अभी ज़्यादा फैला हुआ है तो कोविड के मैनेजमेंट में आपकी सेवाएं ली जाएगी। इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक आपकी सेवाएं रखी जाएगी। उसके बाद में अगर ज़रूरत हुई तो आपको फर्दर ऑर्डर के द्वारा एक्सटेंड कर दिया जाएगा। ये यहाँ पे साफ लिखा गया है गाइस, तो आपको ये नहीं सोचना है कि इकतीस बारह बीस के बाद आपको निकाल दिया जाएगा। इसके बाद में बात आ जाती है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की, जिसमें ये लिखा गया है कि आपकी जो एकेडमिक टेक्निकल क्वालिफिकेशन है वो पूरी होनी चाहिए और आप प्राइवेट प्रैक्टिस बाद में कर नहीं सकेंगे। जब भी आपको निकाला जाएगा पंद्रह दिन का आपको पहले टाइम पीरियड दिया जाएगा, बताया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे इन्होंने लिख दिया गया है, इम्पोर्टेंट नोट लिखा है कि यहाँ पे जो डिजाइनेट ईमेल आईडी है केवल उसी पे ही फॉर्म को सेंड करना है, व्हाट्सअप नंबर पे नहीं करना है, व्हाट्सअप नंबर पे कॉल भी नहीं करना है। ये चीज़ यहाँ पे साफ लिख दी गई है। डिसीजन है वो रेलवे बोर्ड का पूरा का पूरा उन्हीं का मान्य होगा, अपने कुछ नहीं कर सकते। ये ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दी गई है, इसी को आपको इसके ऊपर फॉर्म है वो आपको सेंड कर देना है। अब यहाँ पे लिखा है candidate should send application in standard format along with mobile number and all the relevant document designate email ID mention. तो जो डॉक्यूमेंट साथ में स्कैन करने हैं वो देख लो। तो डेट ऑफ बर्थ का जो सर्टिफिकेट है, दसवीं का जो सर्टिफिकेट है वो कर सकते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको करना है। इसके अलावा आप कहीं काम कर रहे हैं तो एनओसी करनी ज़रूरी है, एक्सपीरियंस आपके पास है तो वो स्कैन करना है, और सभी आपके जो टेक्निकल और एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उनकी मार्कशीट को भी आपको साथ में स्कैन करना है, फॉर्म को भी साथ में स्कैन कर देना है। तो ये पूरी डिटेल होगी है। नीचे यहाँ पे फॉर्म दिया गया है। अब इस नोटिफिकेशन को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो गाइज आपको एक छोटा सा काम करना होगा कि अपना जो फेसबुक पे एक पेज है nursing trends नाम से, उस पेज को आप फॉलो कर लें और उसमें मैसेज में जाकर आप मैसेज कर दें, वहाँ पे मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको पर्टिकुलर व्हाट्सअप नंबर पे लिंक सेंड नहीं कर सकता। तो वहाँ पे मैं आपको मैसेज करोगे जैसे मैसेज बॉक्स में, तो वहाँ पे मैं लिंक सेंड कर दूंगा, या मेरी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें mail id दी गई है उस पर आप मेल कर दोगे तो मैं लिंक सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। जल्दी हाजिर होता हूँ नेक्स्ट वीडियो लेकर, तब तक स्वस्थ रहे मस्त रहे। Thank you friends.